Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. आज हम देखने जा रहे हैं concentration of solution को रिप्रेजेंट या फिर एक्सप्रेस करने का जो नेक्स्ट वे है वो है ppm। इसका फुल फॉर्म होता है parts per million. चलिए समझते हैं इसको। जैसे कि नाम से क्लियर है स्टूडेंट्स कि parts per million. अब आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट्स कि मिलियन क्या होता है। तो मिलियन क्या होता है, 1 million is equal to 10 lakhs. Okay, 10 lakh होता है। चलिए डेफिनेशन समझते हैं। तो उस 10 लाख का एक हिस्सा, ओके, चलिए इसको डेफिनेशन से समझते हैं। When a solute is present in very minute amount, okay, in traces यानी बहुत ज़्यादा कम, the concentration is expressed in parts per million abbreviated as ppm। तो यहाँ पे ऐसा बोला गया है स्टूडेंट्स कि आपके बेसिकली जो solution है वो आपका बहुत ज़्यादा है, that is in a million, यानी कि 10 लाख में डील हो रही है आपके solution की, सपोज कर रहे हैं। और अगर हम उसके बेसिकली बात कर लें कि हमको कुछ, अ, इन अ ग्राम्स, यानी सोचिए आपके पास 10 लाख ग्राम सपोज कोई भी सब्सटेंस है, उसमें से अगर आप किसी को 1 या 2 ग्राम दे भी देंगे तो कोई बहुत ज़्यादा फर्क आपको नहीं पड़ने वाला है। तो वही बोल रहा है कि जो सॉल्यूट है वो बहुत ही माइन्यूट यानी कि बहुत ही कम क्वांटिटी में प्रेजेंट है। ओके, तो वही बोला गया कि when a solute is present in very minute amount, यानी कि बहुत ही कम अमाउंट में प्रेजेंट है, the concentration is express in parts. तो उस समय जो concentration को आप एक्सप्रेस करेंगे वो होगा आपका parts per million, जिसका एब्रीवेटेड जो शॉर्टकट है वो होता है ppm। ओके, तो अगर मैं आपको सिंपली समझाने की कोशिश करूँ तो यही बोलूँगा कि बहुत सारा solution है, okay, that is in a million, जो आपका solution है वो मिलियन में दिया हुआ है, लेकिन जो उसका सॉल्यूट है वो बहुत ही कम मात्रा में, बहुत ही कम क्वांटिटी में प्रेजेंट है, तो उसको हम बोलते हैं parts per million. चलिए आगे क्या बोला देखते हैं कि द पार्ट्स मे बी ऑफ मास और वॉल्यूम। अब जो हम ये पार्ट्स की बात कर रहे हैं वो मास में भी हो सकता है एंड वो वॉल्यूम में भी हो सकता है, डिपेंड्स कि वो किस फॉर्म में प्रेजेंट है। सॉलिड होगा तो वो मास में लेंगे एंड लिक्विड होगा तो वॉल्यूम की बात करेंगे। It is the part of a component पर 10 lakh gram of solution. वही चीज़ आ गई स्टूडेंट्स कि ये जो पार्ट है, जो हम पार्ट्स की बात कर रहे हैं वो एक्चुअली कंपोनेंट है, वो भी 10 लाख ग्राम ऑफ solution का एक, यानी कि पूरे solution में से बहुत ही कम क्वांटिटी में आपके पास सॉल्यूट है। ओके, तो चलिए इसे कुछ जो है कन्वर्जन्स है वो आपको पता होना चाहिए कि 1 ppm जो होता है वो इक्वल होता है 1 मिलीग्राम पर लीटर, 1 ppm जो होता है वो इक्वल होता है 1 माइक्रोग्राम पर millilitre, and 1 microgram is equal to होता है बेसिकली 10 to the power of minus six gram. चलिए स्टूडेंट्स इसका एक फॉर्मूला देखते हैं कि ppm का फॉर्मूला क्या होता है। तो ppm का फॉर्मूला होता है is equal to mass of solute in gram, जो आपके पास सॉल्यूट दिया हुआ है जिसका मास दिया हुआ है इन ग्राम में, अपॉन हो जाएगा mass of solution in gram में, लेकिन वो बहुत ज़्यादा होगा as compare to the solute, and into कर देंगे 10 to the power of 6। Okay students, चलिए अब क्वेश्चन के थ्रू इसको समझते हैं थोड़ा सा।
क्वेश्चन में बोला गया कि सपोज कीजिए आपके पास एक ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट है और वो डिसॉल्व है, घुला हुआ है इन अ फिफ्टी किलोग्राम वाटर। तो आपको यहीं पे समझ में आ रहा है कि 50 किलोग्राम के मामले में अगर आप एक ग्राम किसी से ले भी लेंगे तो उसको कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, कि उसके मामले में, उसके कंपैरिजन में जो सॉल्यूट बहुत ही कम है, तो हम यहाँ पे ppm का कंसेप्ट यूज़ करेंगे, ये आप समझ गए होंगे, क्योंकि वन ग्राम एंड द फिफ्टी किलोग्राम, अगर आप इसको रुपीज़ में सोचेंगे तो कैसे होगा, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आपके पास है, अगर आपसे कोई वन रुपीज़ ले भी लेगा तो आपको कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। ओके स्टूडेंट्स, तो अब चलिए इसको देखते हैं क्या बोल रहा है आगे कि एक ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट है जो कि घुला हुआ है फिफ्टी किलोग्राम वाटर में, तो इसका हमको निकालना क्या है, बेसिकली ppm निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला अभी हमने देखे थे, mass of solute upon mass of solution into ten to the power of six, तो वही कर देंगे। तो हम क्या करेंगे, जो मास ऑफ सॉल्यूट है वो वन है तो वन आ जाएगा ऊपर, अपॉन में फिफ्टी किलोग्राम है यानी कि फिफ्टी थाउजेंड ग्राम हो जाएगा, तो अपॉन में जाएगा फिफ्टी थाउजेंड एंड इंटू कर देंगे ten to the power of six, तो जो आंसर आएगा बेसिकली वो होता है हमेशा ppm. अब सिंपली स्टूडेंट्स हम इसको सॉल्व करेंगे, तो जैसे आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर जो आ जाएगा वो होगा ट्वेंटी ppm। कैसे सॉल्व किया गया है, ten to the power of six है, इसका मतलब है कि टेन वहाँ पे सिक्स बार है, यानी कि वन एंड सिक्स टाइम जीरोज है। तो जो सिक्स टाइम जीरो है यहाँ पे बेसिकली फाइव के साथ फोर टाइम जीरो, तो फोर जीरो उस सिक्स जीरो को कैंसिल करेंगे तो टू जीरो बच जाएगा, तो इसलिए टेन पर टू की पावर आपको दिख भी रहा है एंड बच जाएगा यहाँ पे वन अपॉन फाइव उसके साथ। एंड जब इसको सॉल्व करेंगे सिंपली तो ये हंड्रेड अपॉन फाइव हो जाएगा, जब आप डिवाइड करेंगे तो सिंपली ये ट्वेंटी आ जाएगा, that is ppm। Okay students, I hope आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में भी आ गया होगा। अगर स्टूडेंट्स आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।